नमस्कार दोस्तों, आज हमने दही भल्ला बना के तैयार किया है। हमारा ये दही भल्ला Zero Oil Dahi Bhalla है और ये खाने में तो टेस्टी है ही, साथ में हेल्दी भी है। तो दोस्तों, ऐसा दही भल्ला अगर आपको भी बनाना है तो मेरा पूरा वीडियो एंड तक देखिए। मैं रवि कला आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Bindas Swad में स्वागत करती हूँ। और चलिए बनाते हैं Zero Oil Dahi Bhalla. दही भल्ला बनाने के लिए हमने आधा कप उड़द दाल को जो है तीन से चार घंटे पहले भिगो के रख दिया था। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से सोख हो चुका है। तब इसका हम पानी निकाल देंगे और इसे फिर से अच्छे से धो लेंगे। और धोने के बाद हम इसे डाल देंगे मिक्सर जार में। इसी के साथ हमने एक बड़ा चम्मच पानी भी दाल के साथ ही आप देख सकते हैं डाल दिया है। उड़द दाल का भल्ला खाने के बाद आपका पेट भारी ना हो, गैस ना बने, इसके लिए हमने डाल दिया इसमें एक चौथाई चम्मच हींग और इसी के साथ ही हम आधा चम्मच इसमें डाल देंगे जीरा। अब हम इसका स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं हमने दाल को पीस लिया है। तो बहुत ही अच्छा सा स्मूथ पेस्ट इस तरीके का हमने पीस के तैयार कर लिया है और इसी तरीके का हमें टेक्सचर अपने दाल का रखना है। तो इनको निकाल लेंगे हम बाउल के अंदर। हमारे भल्ले अच्छे सॉफ्ट बने, इसके लिए हम इस तरीके से दाल को खूब अच्छे से फेंट लेंगे। दाल हमने अच्छे से फेंट लिया है और ये भल्ला बनने के लिए तैयार है या नहीं, इस तरीके से हमें चेक कर लेना है। तो ये देखिए पानी के ऊपर ये तैर रहा है, तो बहुत ही अच्छे से हमने इसे फेंट लिया है। ये रेडी है बनने के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हम अपना दही भल्ला Zero Oil बना रहे हैं, तो इस तरीके का हमें इडली मेकर का इस्तेमाल करना है और इसी में ही हम अपने भल्ले को तैयार करेंगे। हमारे भल्ले आसानी से प्लेट से निकल सके, इसके लिए बहुत ही हल्का सा हम वेजिटेबल ऑयल इनमें लगा लेंगे। दूसरी तरफ हमने जो है अपने भल्ले को स्टीम करने के लिए भगोने में पानी को रख दिया है। तो आप देख सकते हैं अच्छे से गर्म हो रहा है, तो इसमें अच्छा सा उबाल आने देंगे। हम अपने भल्ले फ्राई करके नहीं बल्कि स्टीम करके बना रहे हैं। तो हमने अपने उड़द दाल में डाल दिया है आधा चम्मच इनो और इनो डालने के बाद हमें बहुत ही अच्छे से इसे इसमें मिक्स कर लेना है। इस तरीके से जब आप भल्ले बनाएंगे तो आपके भल्ले सुपर सॉफ्ट बनके तैयार होंगे। तो ये हमने इडली मेकर को तो तैयार करके रखा ही था, तो अब थोड़ा-थोड़ा ले करके इन सभी में ऐसे भर देंगे। तो ये हमने सभी में लगभग भर दिया है। तो चलिए अब इसे स्टीम करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं हमारे पानी में बहुत ही अच्छा उबाल आ रहा है। हमने इस तरीके से इसमें रख दिया है और ढक दिया है ऊपर से। तो सात से दस मिनट तक हमें इसे स्टीम करना है। तो ये स्टीम होते हुए दस मिनट हो चुके हैं। हमने चेक भी कर लिया है एक फोक से, तो अंदर अच्छे से हो भी गया है ये। तो हमने इसे निकाल दिया भगोने से बाहर। अब सभी भल्ले को हम निकाल देते हैं।
तो हमने सभी को निकाल दिया है तो आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, बिल्कुल ब्रेड जैसे। तो और अपने दूसरे भल्ले भी इसी तरीके से हम तैयार कर लेते हैं और हल्का तेल लगाकर ही रखेंगे, नहीं तो इजली ये निकलेंगे नहीं। जब तक हमारे दूसरे भल्ले स्टीम होते हैं, हम दही को तैयार कर लेते हैं। तो ये हमने 500 ग्राम दही ले लिया है, इसे अच्छे से हम पहले फेंट लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। तो मैं घर के नाश्ता करने वाले चम्मच से इसमें तीन चम्मच चीनी डाल रही हूँ और इसी के साथ ही मैं आधा छोटा चम्मच इसमें नमक डालूँगी और इन सभी को बहुत ही अच्छे से हम फेंट लेंगे। और अब डाल देते हैं इसमें एक चौथाई चम्मच काला नमक और काला नमक डालने के बाद हमें बहुत ही अच्छे से इसे भी फेंट लेना है। तो जब तक हम इन्हें तैयार कर रहे थे, ये आप देख सकते हैं हमारा दूसरा बैच भी स्टीम होके तैयार हो चुका है। तो थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इस तरीके से कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग।
अब भल्ले के ऊपर से हम दही डाल देते हैं। आप देख सकते हैं हमारे दही का टेक्सचर कितना अच्छा है, बहुत ही स्मूथ दही हमने फेंट के तैयार किया है। तो बहुत ही अच्छे से हम दही को भल्ले के ऊपर डाल देंगे और इसे डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे बारीक पीसे हुए जीरा पाउडर और साथ में लाल मिर्ची का पाउडर। नमक हम नहीं डालेंगे क्योंकि नमक ऑलरेडी हमने दही को मिक्स करते समय ही डाल दिया था। और अब ऊपर से हम डाल देंगे एक से दो चम्मच इमली की चटनी। इससे दही भल्ले में बहुत ही अच्छा सा स्वाद आता है। तो आप देख सकते हैं, ये हमारी प्लेट दही भल्ले की तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों, ये हमारा Zero Oil Dahi Bhalla बनके तैयार हो चुका है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी करें, साथ में बेल बटन को भी दबाएँ ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।